नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। इस वक्त की बड़ी खबर यूपी चुनाव से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां पर PM Modi आज Barabanki में चुनाव प्रचार के लिए आज पहुंचे थे। इसी दौरान उनका पूरा फोकस जो है वो यूपी की महिलाओं और बेटियों पर था। तो इसी पर तमाम चर्चा के लिए मेरे साथ न्यूज़ रूम में मौजूद है युधिष्ठिर। युधिष्ठिर, PM Modi आज Barabanki पहुंचे थे, पांचवें चरण का जो है उन्होंने प्रचार किया है चुनाव के चलते, तो इसी बीच जो है उनका पूरा फोकस महिलाओं पर था।
देखिए, महिलाओं में भी सबसे बड़ी बात यह है कि PM Modi ने जो मुद्दा उठाया रैली के जरिए वो मुस्लिम महिलाओं का था। मुस्लिम महिलाओं का इसलिए था और उनका सीधा निशाना अखिलेश यादव पर था और ये निशाना कहीं ना कहीं अखिलेश यादव को बहुत बड़ा मुश्किलों में डालने वाला, टेंशन में डालने वाला, क्योंकि जहां Barabanki की आप तरेंगे चलेंगे तो वहां पर मुस्लिम महिलाओं ने पिछली बार बड़ी तादाद में बीजेपी को वोट किया था। आप अगर डेटा निकालें 2019 का लोकसभा चुनाव का, तो बड़ी तादाद में Barabanki या उससे आगे का, तो वहां मुस्लिम महिलाओं ने अच्छे खासे बढ़ चढ़कर वोट किया था बीजेपी को। अब अखिलेश यादव एंड कंपनी और जो जो वामपंथियों की लॉबी है वो अफवाह फैला रही है। क्या अफवाह फैला रही है? वो इन्होंने एक नया हिजाब का विवाद निकाला है और इस विवाद के जरिए ये सारे लोग मुस्लिम महिलाओं को बरगला रहे हैं। यहाँ हमें ये बात क्यों समझ नहीं आ रही है? हमें जानना चाहिए कि मुस्लिम महिलाओं ने 2019 में वोट किया, इन्हें ये पता है कि पिछली बार वोट की चोट कितनी गहरी लगी। अब ये सोच रहे हैं कि ये वोट की चोट ना लगे, इसीलिए पहले ही कोई मुद्दा ऐसा बवाली उठा जाए जिससे महिलाओं का, मुस्लिम महिलाओं का मोह भंग हो बीजेपी से, या कहें कि वो बीजेपी से दूरी बनाए। लेकिन मुस्लिम महिलाएं समझदार हैं। आज PM Modi ने एक बड़ा बयान देते हुए जिक्र किया तीन तलाक का। PM Modi ने कहा कि ये अखिलेश यादव एंड कंपनी जो कहते हैं कि भाई हम जो है हम परिवार, जब PM Modi हमेशा जब निशाना साधते हैं तो घोर परिवारवादी का जिक्र करते हैं, लेकिन अखिलेश यादव ने हाल ही में बयान दिया था कि हम तो परिवार वाले हैं, परिवार का दर्द समझते हैं। अब PM Modi ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि अगर ये परिवारवादी हैं, अगर ये परिवार का दर्द समझते हैं, तो उन मुस्लिम महिलाओं का दर्द क्यों नहीं समझा जो 5 से 10 साल में ही अपने पिता के घर आ जाती हैं, यानी तीन तलाक लेकर के घर आ जाती हैं, तो उसका दर्द कहाँ है? और आपके कई ऐसे सांसद सांसद थे, शफीकुर रहमान साहब हों या फिर एक और हैं, तो टी एस हसन, तो कहीं ना कहीं उन्होंने तीन तलाक का जब ये कानून बना तो ये विरोध कर रहे थे, सबको दिख रहा था। तो उस वक्त ये मुस्लिम महिलाओं की बात करते हैं तो उस वक्त कहाँ थे? तो PM Modi ने इस बात का जिक्र किया, कहीं ना कहीं ये अखिलेश यादव पर गहरी चोट है। दूसरी बात, हमें ये समझना चाहिए कि PM Modi ने जब चौथे चरण में मतदान चल रहा है उस वक्त ये रैली की, और रैली उस जगह की Barabanki में जहां मुस्लिम महिलाएं बड़ी तादाद में हैं और उन्हें वोट भी किया था। अब अखिलेश यादव पर ये प्रहार किया है तो कहीं ना कहीं ये शो कर रहा है कि अखिलेश यादव सिर्फ परिवार की तो बात करते हैं, लेकिन वो खुद अपने परिवार तक सीमित हैं। तो PM Modi ने इसी बात का जिक्र किया। दूसरी बात, अब देखेंगे कुछ दिनों पहले ही PM Modi ने हिजाब मुद्दे पर भी अपनी बात रखी थी। PM Modi ने कहा कि मुस्लिम महिलाएं बीजेपी को वोट कर रही हैं, मुस्लिम महिलाएं बीजेपी को वोट कर रही हैं और ये सब बरगला रहे हैं इनको। तो ये हमारी जो बेटियां हैं, मुस्लिम बेटियां, इनको सब समझ आ रहा है कि कैसे हिजाब के मुद्दे पर बवाल खड़ा कर, किया जा रहा है। तो PM Modi बार बार मुस्लिम महिलाओं को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि आप देखेंगे तीन में से एक महिला शायद होगी जो हिजाब के मुद्दे पर बाहर निकलकर सामने आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं मुस्लिम महिलाओं को समझ आ रहा है कि हमें बरगलाने की कोशिश की जा रही है विपक्ष की ओर, ओर से। और उन्हें पता है, जब हम अपनी बात कर रहे हैं, जब हम ग्राउंड पर गए थे, आप भी गई थी मुस्लिमों के गढ़ में या देवत में कहीं भी, तो वहाँ जब मुस्लिम महिलाओं से बातचीत की गई तो उनसे पूछा गया कि क्या आपको बीजेपी की सरकार में आप महफूज हैं? तो बताया उन्होंने कि सबसे बड़ी बात तो यह है कि तीन तलाक जैसी एक कुप्रथा थी जिसकी, जिसका हमने बहुत सालों तक दंश झेला और वो एक बार में ही PM Modi ने फैसला लेकर उसको दूर कर दिया। तो मुस्लिम महिलाओं के बीच सुरक्षा बड़ा मुद्दा था कि कैसे पहले गुंडे और माफिया जो महिलाएं हैं उनके साथ बदसलूकी करते थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। तो आज PM Modi ने फिर से चौथे चरण में जाकर के Barabanki के वोटरों को साधने के साथ ही और आगे जो बचे हुए फेज में चुनाव हो रहा है और आज जो वोटिंग चल रही है उसको पूरा ध्यान में रखते हुए अखिलेश यादव को घेर दिया और बता दिया कि महिलाओं के साथ हैं, महिलाओं के लिए हम काम कर रहे हैं, पूरे देश के लिए हम काम कर रहे हैं। हमें ये जो आप राजनीति कर रहे हैं, अखिलेश यादव जिस तरह की राजनीति कर रहे हैं, बार बार कोई तथ्यों के आधार पर बात नहीं करते। अब देखिए बीजेपी ने अपना नया प्लान तैयार किया है। आप अब तक देख रहे होंगे कि जिन्ना गन्ना इधर चल रहा था जाटों के एरिया में, जहां ये जाटलैंड कहते हैं। अब धीरे धीरे फेज बदलते जा रहे हैं, तो बीजेपी के फेज के साथ ही उनकी रणनीति बदल, बदलती जा रही है। तो आतंकवाद का मुद्दा उठ रहा है कि कैसे अखिलेश यादव ने अपनी सरकार के दौरान 2013 में लगभग 14 आतंकियों के केस वापस किए थे, जिसमें वाराणसी बम ब्लास्ट हो या फिर कानपुर या फिर लखनऊ, ऐसे लगभग 9 जिलों में बम ब्लास्ट हुए थे। उनका वो जिक्र कर रहे हैं और बता रहे हैं कैसे अखिलेश यादव की सरकार सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करती थी और इसीलिए बीजेपी की सरकार जब से बनी है योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में, तब से माफिया, आतंकी, तमाम लोगों की इनकी कमर तोड़ी जा रही है, सब हिसाब लिया जा रहा है। और वो सवाल जवाबी करते हैं अपनी रैली के जरिए और पूछते हैं जनता से कि आपको लग रहा है ठीक है, तो जनता भी कहती है। तो कुल मिलाकर साफ है कि बीजेपी ने अपनी जो रणनीति वो आक्रामक रूप से और बढ़ाई है और PM Modi हर चीज का ध्यान रखते हुए अखिलेश यादव घेर रहे हैं और वो भी तथ्यों के साथ। कोई बरगलाने वाला काम नहीं है कि अखिलेश यादव जीत के गुमान में हवाई हवाई बातें करते हैं, लेकिन जो बीजेपी है वो सॉलिड प्लान लेकर चल रही है और उस आधार पर बातें रख रही है, उस आधार पर विपक्ष को घेर रही है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने युधिष्ठिर। इसी पर एक और सवाल है कि क्योंकि बाराबंकी में रैलियां हो रही हैं, उसके अलावा भी PM Modi ने कई रैलियां की हैं, लेकिन उनका पूरा फोकस जो है अपने साइलेंट वोटर, जो महिलाओं को वो साइलेंट वोटर कहते हैं, उन पर पूरा फोकस है और कानून व्यवस्था की बात सबसे ज़्यादा की जा रही है। लेकिन इसी बात पे महिलाएं की बात हो रही है और इसी बीच में प्रियंका गांधी का जिक्र ना हो ऐसा हो नहीं सकता। प्रियंका गांधी भी महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा जो है साधने की कोशिश करी है, हिजाब विवाद को बीच में ही ला ला के उसको बढ़ावा दे रही हैं, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, प्रियंका वाड्रा की तो आप कहिए मत, एक तरफ कई मुद्दे हावी हैं। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि जब आतंकवाद को लेकर उनसे सवाल किया गया तो वो क्या कह रही थी कि नहीं नहीं ये सब फालतू है, इस बात में नहीं पड़ना है, हमें विकास की बात करनी है। तो मतलब आतंकवाद पे आप नहीं बोल सकते। मतलब आतंकवाद पे आप, आपसे सवाल किया गया कि जिस तरह से उसको बम ब्लास्ट में जो आजमगढ़ का एक आरोपी है, उस आतंकी, उसको सजा मिली है, तो उस पर सवाल करें तो कह रही है ये सब फालतू की बात है, अब विकास की बात। अरे विकास कहाँ से होगा जब आपके क्षेत्र में शांति नहीं होगी, बम धमाके और ये सब हथियारों से हमला चलता रहेगा तो क्या इससे विकास होगा? तो वो हट जाती हैं। तो लड़की हूं लड़ सकती हूं बात करती हैं। उनको अभी अब देखिए उम्मीदवार तक नहीं मिले उनको, कह रही थी हम कि महिलाओं को चालीस फीसदी टिकट देंगे, लेकिन महिलाएं नहीं मिल पा रही। तो महिला भी जानती है कि, कि लड़की जो है ये, कि जो ये प्रियंका वाड्रा जो लड़की है कितनी लड़ सकती है, वो जानती है इस बात को, इसीलिए खुद टिकट लेने नहीं आने। तो कांग्रेस की हालत तो खराब है और शायद वो जिस तरीके से रोड शो में रैलियां कर रही हैं दबा के, उससे कुछ फायदा नहीं पड़ने वाला है। बस सिर्फ और सिर्फ कहीं ना कहीं टक्कर सपा और बीजेपी में है और नतीजे क्या कुछ कहते हैं वो सारे नेताओं के चेहरे बता रहे हैं। भले अखिलेश यादव ये कहते हो कि इनके जो बूथ पर भूत नाचेंगे नाचेंगे, लेकिन कौन नाच रहा है वो सब दिख रहा है। इसीलिए अखिलेश यादव थोड़े बौखलाहट में।
जो बजरंग दल के जो समर्थक थे उन पर गोली चली है, उस पर प्रियंका अभी तक कुछ नहीं बोली है, जबकि हिजाब पे वो बोली जा रही है, बोली जा रही है, लड़कियों को बलगला रही है, मुस्लिम वोटरों को साधने की कोशिश कर रही है, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ये इनका कह सकते हैं कि ये वैकल्पिक मुद्दों को उठाते हैं।
इनको जो दिखता है इनके चूजेबल होते हैं, मतलब ये इनके चूज किए होते हैं कि भाई इसमें हाथ नहीं देना है। अभी देखिए, आपने देखा होगा जब कुछ दिनों पहले हाथरस कांड हुआ था और उसके जस्ट बड़ा बराबर में बलरामपुर में एक ऐसा ही कांड हुआ था, रेप हुआ था, और उसमें क्या था, बलरामपुर वाले में मुस्लिम एंगल था, मैं सच्चाई बता रहा हूं। तो वहां पे इन्होंने उस आवाज को नहीं उठाया क्योंकि उन्हें पता था कि भाई हमारा वोट बैंक नाराज हो जाएगा, और जो आरोपी था वो मुस्लिम था और जिस लड़की के साथ रेप हुआ वो हिंदू थी, लेकिन उस मुद्दे को नहीं उठाया। ये कहाँ गए सारे के सारे रैला करते हुए पर्यटन स्थल बनाकर हाथरस में वहां डेरा डाला इन्होंने, वहां दिखाया कि हम आपके बहुत ज्यादा करीबी हैं और आपको बहुत चाहते हैं और हम आपको न्याय दिला के मानेंगे। ये जो रैला पहुंचा था वो कहाँ है? कहीं नहीं। तो ये सब अपने हिसाब से पहले चूज करते हैं कि कहाँ जाना है, इनका वोट बैंक ना नाराज हो जाए, तो ये इस तरीके की स्थितियां बना रहे हैं।
लखीमपुर खीरी वाले में भी वो वहां पे पहुंची थी, परिवार वालों से मिली थी, लेकिन वही बजरंग दल के जो एक समर्थक है उनकी मौत उनकी मौत हो जाती है, लेकिन उसके लिए वो वहां नहीं पहुंच पा रही है ना, उन पर कुछ उन्होंने अभी तक अपना कोई स्टेटमेंट जारी किया है।
नहीं देंगे, मैं बता रहा हूं ना, इनको मुद, इनके मुद्दे अपने होते हैं इनके। अभी बत, अभी उसमें दिख रहा है कि क्या एंगल है, उसमें मुस्लिम एंगल दिख रहा है तो उसमें नहीं बात करेंगे वो, तो कहीं ना कहीं उन्हें एंगल देखकर बात करते हैं लोग। अभी अगर यही केस सोचिए, मैं बता रहा हूं आपको, अगर यही कोई खास समुदाय से होता युवक जिस तरीके से मारा गया, तो मुझे लगता है कि ये मोमबत्ती गैंग, टुकड़े टुकड़े गैंग ये सड़कों पे आकर के कहता कि संविधान जो है, संविधान की दुहाई देते और कहते लोकतंत्र की, लोकतंत्र खतरे में है और कहते डर का माहौल है। तो ये माहौल इनका बनता है जब ये देखते हैं कि इसमें कुछ नया एंगल हो, तो अपने हिसाब से एंगल लेकर आते हैं, ये सब जानते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए युधिष्ठिर। तो आज PM Modi Barabanki में पहुंचे थे पांचवें चरण के मतदान के लिए, पांचवें चरण के चुनाव के लिए उन्होंने प्रचार प्रसार किया है। इसी बीच उनका पूरा फोकस महिलाओं और बेटियों पर था। उन्होंने कानून व्यवस्था को लेकर भी कई सवाल खड़े किए, अखिलेश पर भी उन्होंने कई तंज कसे और इसी पर उन्होंने पिछली सरकार पर हमला भी बोला है। उन्होंने साइलेंट वोटरों से ये अपील की है कि ज़्यादा से ज़्यादा वोट करें, मुद्दों को देखकर वोट करें। लेकिन अब 10 मार्च का इंतजार है, क्योंकि 10 मार्च का रिजल्ट ही बताएगा कि आखिर किसकी पार्टी इस बार यूपी में सत्ता पाएगी। आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।